Hello friends, welcome back to my channel beauty tips with Jiya. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही शानदार एक आइडिया आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनसे रिलीफ देगा और बहुत ही इजी है और बहुत ही इजीली आपके हर घर में अवेलेबल होने वाला है। फ्रेंड्स, मैंने अभी आपके साथ कुछ टाइम पहले जो नाभि में ऑयल लगाने का वीडियो शेयर किया था, उससे रिलेटेड मेरे पास क्वेरी आई थी कि व्हाट अबाउट desi ghee, तो देसी घी का क्या यूज़ है हमारे लिए वैसे लेने में और नाभि पे लगाने पे इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अमेजिंग है देसी घी हमारे लिए फ्रेंड्स। तो मैं आज वो सब आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ कि आपको देसी घी का यूज़ कैसे करना चाहिए, नाभि में कैसे करना चाहिए, खाने में कैसे करना चाहिए, तो उस उससे क्या फ़ायदा होगा आपको, उस तरीके उससे आपकी बॉडी को क्या-क्या चीज़ें मिल सकती हैं और कितने फ़ायदे हो सकते हैं, ये सभी मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिए, थम्स अप का बटन दबाइए और जो वीडियो मैं आपके आपको दूंगी उसको शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ। फ्रेंड, लाइक का बटन दबाइए ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके और हम आगे से आगे आपके लिए और भी अच्छे वीडियोस बना सकें। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ जो हमें बताएगा कि देसी घी के क्या-क्या फ़ायदे हैं हमारे लिए। Let's start. फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि जो हमारी नाभि है, हमारे जो शरीर में बहत्तर हज़ार नसें हैं उनसे कनेक्ट कनेक्ट होती है। एक ये जंक्शन होता है उन सभी नाड़ियों को एक जगह कनेक्ट करने का। अगर हमने नाभि में कोई भी तेल, मैंने आपको डिफरेंट टाइप ऑफ तेल बताए हैं कि किस तरीके से लगाने के, किस तरीके से उनके फ़ायदे होंगे, तो उनका उस तरीके से आप फ़ायदा ले सकते हैं। और अगर आप देसी घी लगाते हैं अपनी नाभि में, आपने थोड़ा सा देसी घी लिया और आपने उसको या तो रात को सोते टाइम लगाना है या नहाने के बाद लगा देना है आपको। थोड़ा सा उसको हल्का सा आप गर्म कर लेंगे या थोड़ा सा उसको मेल्ट कर लेंगे, गर्म भी आपको नहीं करना है। कई बार क्या होता है सर्दियों में जम जाता है, तो आप उसको हल्का सा बिल्कुल मेल्ट कर लेंगे और उसके बाद आप उसके कॉटन से नाभि पर लगा लेंगे। आपने रात को लगाया, सुबह को आप नहाने जाएंगे और मुँह हो जाएगा। इस तरीके से अगर आप कुछ दिन तक करते हैं देसी घी को, तो फ्रेंड्स क्या होगा ना, जो भी आपके बाल hair fall हो रहा होगा किसी रीज़न की वजह से, किसी जैसे हमारी बॉडी में कई बार कई न्यूट्रिशंस की कमी हो जाती है, तो आप इस तरीके से लगाएंगे उसको तो आपके hair fall की जो प्रॉब्लम होगी वो दूर होगी। किसी बड़ी बीमारी की वजह से hair fall होता है फ्रेंड्स, तो आप अपने डॉक्टर से कांटेक्ट कर सकते हैं।
अदरवाइज़ अगर आपको नॉर्मली ऐसे hair fall हो रहा है, ड्राई हो गए हैं या वैसे ही आपको hair fall बहुत ज़्यादा हो रहा है स्ट्रेस की वजह से या किसी रीज़न की, पॉल्यूशन की वजह से, तो ज़रूर ज़रूर आपको इससे लाभ होगा। आप इसे कुछ दिन तक ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर लाभ होगा। उसके बाद अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती है और अगर आपकी आँखों के नीचे कालापन है, काले घेरे हुए हैं, उसके लिए ये एक रामबाण इलाज है। आप इसे कंटिन्यू लगाएंगे महीने दो महीने तक, रात को लगाइए, सुबह तक छोड़ दीजिए या नहाने के बाद आप इसे रूटीन में लगाइए। थोड़ा सा देसी घी कॉटन से आप अपनी नाभि पर अप्लाई कर लीजिए, तो आपको इस इन इन जो आपकी जो ये प्रॉब्लम्स हैं, आँखों के नीचे काले डार्क सर्कल हो गए हैं या आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी सूखी है, तो इससे आपकी स्किन पर बहुत अच्छा एक ग्लो आएगा, चमक आएगी और जो आपकी स्किन के ऊपर जो ड्राइनेस हो गई है, डलनेस हो गई है, वो एकदम ख़त्म होगी। aging effect जो आता है आपकी स्किन पर वो दूर होगा। आप फ्रेंड्स, aging effect को हम रोक रोक तो नहीं सकते हैं कि हमारे स्किन पर कभी aging effect आए ही ना, कि हम कभी हमारे स्किन पर कभी भी फाइन लाइन नहीं दिखे या कभी भी हमारे स्किन पर झुर्रियाँ नहीं है, ऐसा ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन हम उस प्रोसेस को डिले कर सकते हैं थोड़े टाइम। हम जैसे हम आज हमारे फोर्टी ईयर की एज है तो हम उसमें थर्टी फाइव थर्टी का दिख सकते हैं इन चीज़ों को करके, इन उपायों को रूटीन में अपने लगा करके। तो इस तरीके से हम aging effect को डिले कर सकते हैं इसका यूज़ करके। और जो फ्रेंड्स, आप अगर चाहते हैं कि हमारी डाइजेशन पावर अगर अच्छी नहीं है, अच्छी हो, तो उसके लिए आपको घर में जो आपके बड़े बुज़ुर्ग हैं और जैसे कई बार आयुर्वेदिक डॉक्टर्स भी हैं, वो भी ये सजेस्ट करते हैं कि आप या तो दूध लें, दूध में एक चम्मच देसी घी मिलाकर पी लीजिए, या फिर आप अपनी खिचड़ी लेते हैं, सूप लेते हैं, उसमें एक चम्मच आप देसी घी मिला करके पिएंगे तो आपकी जो बॉडी होगी वो नरिश होगी और जो आपके Constipation की प्रॉब्लम है वो भी इससे दूर होगी। क्या होता है फ्रेंड्स, चाय कॉफ़ी लेते हैं हम, हेल्दी फूड नहीं लेते हैं, तो उससे Constipation की प्रॉब्लम हो जाती है, डाइजेशन की प्रॉब्लम इम्बैलेंस हो जाती है, हमारा डाइजेशन पावर ख़राब हो जाता है। तो इन सब चीज़ों में आपको बहुत बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप कुछ ही दिन यूज़ करेंगे, या तो दूध में आप एक चम्मच थोड़ा सा हल्के गर्म दूध में एक चम्मच देसी घी मिलाएंगे और पी लीजिए, उससे उससे आपका डाइजेशन पावर अच्छा होगा और जो भी आपके Constipation की प्रॉब्लम है वो सब आपकी दूर होगी। और फ्रेंड्स, दूसरा, बच्चों के लिए जो बच्चे, जो ग्रोइंग बच्चे हैं, जैसे दो से पाँच साल, सात साल तक के बच्चे हैं, उनकी जो है ना ब्रेन सेल्स होती हैं वो डेवलप होती हैं और उनमें एक फ़ैट चाहिए होती है डेवलपमेंट के लिए। तो वो फ़ैट लाने के लिए भी हमारे जो बड़े बुज़ुर्ग थे पहले, वो भी ये सजेस्ट करते थे। आजकल लोग क्या करते हैं, बटर दे देते हैं बच्चों को। नहीं फ्रेंड्स, बटर का यूज़ अलग है, देसी घी का यूज़ अलग है। आप देसी घी का यूज़ ही करें बच्चों के लिए भी। जैसे आप बच्चों को सूप बनाकर देते हैं, दलिया देते हैं, खिचड़ी देते हैं, जो भी आप बच्चों को बना, पॉरेज बनाकर देते हैं बच्चों को, तो उसमें आप थोड़ा ऊपर से दो चम्मच घी डालकर उन्हें रूटीन में खिलाइए। इस एज के लिए स्पेशली दो से पाँच से सात साल तक आप बच्चों को कंटिन्यूटी रखिए तो उनकी जो brain power है वो शार्प होगी और उनकी जो क्षमता है ब्रेन की वो बहुत गुना बढ़ जाएगी। और इस तरीके से आप अपने बच्चों के लिए देसी घी रूटीन में ले सकते हैं और बटर का यूज़ ना करें और इस देसी घी का ही यूज़ करें। देसी घी में भी फ्रेंड्स गाय का जो दूध देसी घी होता है वो डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है और वो फ़ैट भी नहीं करता है ज़्यादा। कई लोग सोचते हैं कि हाँ हमें ये फ़ैट करेगा, हेल्दी नहीं होता, देसी घी हम नहीं खाएं, आज की जो जनरेशन है। बट फ्रेंड्स अगर आप उसे एक से दो चम्मच, जैसे कि आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं उनमें भी इनका यूज़ होता है, एज अ मेडिसिन आप इसे ले सकते हैं, कहीं कोई फैट नहीं करेगा, ये आपकी बॉडी के लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। जिनकी स्किन पर पिंपल्स निकलते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छा है। उनकी स्किन पे क्या होता है, पिंपल्स के कारण ड्राइनेस आ जाती है, ग्लो चला जाता है, तो अब वो भी ये ले सकते हैं देसी घी थोड़ा सा मिला करके और अपनी नाभि में अप्लाई, अगर वो खाना नहीं चाहते तो नाभि में अप्लाई कर सकते हैं, उससे भी उनको बहुत पोषण मिलेगा और उनकी स्किन पर ग्लो आएगा। तो देसी घी का बहुत फ़ायदा है फ्रेंड्स, आप इस तरीके से नाभि में भी इसे यूज़ कर सकते हैं और उससे खाने में किस तरीके से मैंने आपको बताया आपकी प्रॉब्लम्स दूर होंगी और आपकी बॉडी को एक न्यूट्रिशन मिलेगा और एक अच्छा आपकी बॉडी में वो आएगा कि आप हेल्दी रह रह पाएंगे और कुछ प्रॉब्लम्स को भी दूर कर पाएंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप नाभि में लगा करके अपने जो बालों की प्रॉब्लम है, गिरने की, बाल सफ़ेद होने की और जो डार्क सर्कल्स की, अगर आपकी बॉडी पर फाइन लाइंस आ गई हैं, ग्लो चला गया हो, तो आप नाभि में लगा करके इस सब प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। और खाने में मैंने आपको बताया कि दो से सात साल तक के बच्चों के लिए तो रूटीन में देसी घी का यूज़ होना चाहिए। आप पतंजलि का गाय का देसी घी ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है, मैं हमेशा अपने घर में रखती हूँ और उसका यूज़ करती हूँ। और डाइजेशन पावर के लिए मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप या तो अपने सूप में डाल लीजिए या दूध में डाल करके आप उसे ले सकते हैं, खिचड़ी में डाल करके एक चम्मच ले सकते हैं। इस तरीके से आप अपना देसी घी अपने यूज़ में ले सकते हैं और स्पेशली बच्चों के लिए तो लेना ही चाहिए। तो इस तरीके से आप जो देसी घी है ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है हमारे लिए, हमारी बॉडी के लिए, तो इसे अवॉइड ना करें। हर घर में अवेलेबल होता है और बहुत ही बहुत ही आपके शरीर को हेल्दी बनाए रखने का काम करता है। आजकल जो बटर का यूज़ है वो ज़्यादा हो गया है। आप जैसे खाने में जो पाव वगैरह सेकते हैं, पाव भाजी बनाते हैं, उसमें बटर का यूज़ ना करके देसी घी का यूज़ करिए फ्रेंड्स। मैं यही करती हूँ अपने बच्चों के लिए भी और अपने घर में भी। और इन सब, और जैसे आप दाल में अगर ऊपर से तड़का लगाते हैं थोड़ा सा, तो एक से दो चम्मच उसमें घी डाल दीजिए, तो वो आपके लिए बहुत ही हेल्दी रहेगी और आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने में भी बहुत ही सहायक होगी। तो इस तरीके से आप अपने जो रूटीन में है देसी घी का यूज़ कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होगा। हर टाइप ऑफ हर टाइप ऑफ एज के लोग इसे यूज़ कर सकते हैं, बच्चे से लेके बूढ़े तक कोई भी उम्र के लोग इसे यूज़ करेंगे तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा ये जो घी है, देसी घी। तो आप इसे यूज़ करिए, अपने रूटीन में शामिल करिए। तो आई होप फ्रेंड्स आप जान ही गए होंगे कि देसी घी में स्वस्थ रहने के कितने सारे गुण हैं और जो बहुत सारी बड़ी-बड़ी बीमारियां होती हैं उनसे फ़ाइट करने का भी इन, इसमें एक बहुत ही अच्छा गुण होता है। और फ्रेंड्स जिनकी स्किन अगर बहुत ज़्यादा डल ड्राई है तो वो एज अ फेस मास्क क्या करेंगे वो लोग, जैसे थोड़ा सा बेसन या गेहूं का आटा ले लिया, उसमें थोड़ा सा हल्दी मिला लिया आपने और थोड़ा कच्चा दूध मिला लिया और उसके बाद उसमें थोड़ा सा वन फोर्थ स्पून देसी घी मिला करके अगर आप लगाते हैं तो क्या होगा, जो आपकी जो स्किन है जिससे बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, कई बार अंदर सेल तक हमारी स्किन जैसे जैसे हमारी एज बड़ी होती है ड्राई होने लगती है, जिससे फाइन लाइंस आने लगती हैं। आप थोड़ा सा वो हाथ में बना करके और अपने हा-, हल्के हाथों से उसे मलेंगे और उसे पाँच से दस मिनट छोड़ दीजिए और लुक वार्म वाटर से उसको धो लीजिए। तो आप देखेंगे कि कितना ग्लो है आपके फेस पे। जो आपके फेस पे बड़े-बड़े सीरम और बहुत बड़े-बड़े जो क्रीमें बहुत महंगी होती है वो नहीं दे पाई, वो इस देसी घी का कमाल आप देखेंगे कुछ ही दिनों में। स्पेशली अब सर्दियाँ आ रही हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। तो इससे आपके फेस पर जो है फाइन लाइंस, डल डलनेस पूरी ख़त्म हो जाएगी और एक स्पेशल ग्लो आपको देखने को मिलेगा। ये आप फेस पैक बना बोल सकते हैं इसको, या एज अ क्रीम बोल सकते हैं, क्योंकि इसको बिल्कुल ड्राई नहीं करना है, थोड़ी देर लगा के हल्के हाथों से रगड़ के और थोड़ा हल्के गर्म पानी से इसको धो लेना है। या फिर क्या करेंगे आप, थोड़ा सा जो आप नाभि में लगाते हैं डेली तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप क्या करेंगे, दो बूंद देसी घी के हाथ में लेंगे, उसको इस तरीके से लगाएंगे और इस तरीके से रगड़ेंगे और अपने फॉरहेड पर, आईज़ पर इस तरीके से आप हल्के हाथों से रगड़ के और रात भर उसको छोड़ देंगे। सुबह आप फेस वॉश करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी स्किन में एक स्पेशल ग्लो आएगा और जो डार्क सर्कल्स हैं वो पूरे ख़त्म होते हुए नज़र आएंगे आपको। तो इस तरीके से भी आप अपने ब्यूटी में देसी घी का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आपको जितना हो सकता था मैक्सिमम देसी घी के फ़ायदे बनाए बताए हैं। तो आई होप आपको ये मेरा वीडियो पसंद आएगा और पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करिए, थम्स अप का बटन दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि जो मेरे नए वीडियोज़ आएँ वो आप तक पहुंच सकें। और अगर आपकी जो भी क्वेरीज़ हों, किस तरीके से के वीडियो चाहते हैं, किस पर आपको जानकारी चाहिए, तो मैं आप आ, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ ताकि मैं आपके लिए नए वीडियोज़ बनाती रहूँ। तो फ्रेंड्स नए वीडियो में फिर मिलते हैं नए डीआईवाई के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.